हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल मेजर Target पे। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग लेके आए कक्षा दसवीं का केमिस्ट्री का चौथा चैप्टर कार्बन एवं इसके यौगिक में अति महत्वपूर्ण Objective Questions को देखेंगे जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी सर मैट्रिक बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतिम तक जरूर देखना। इसमें हम लोग वेरी इंपॉर्टेंट Objective Question जो कि चौथा चैप्टर से लिए गए हैं कार्बन एवं उसके यौगिक का Part-1 लेके आए हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये कार्बन एवं इसके यौगिक में जितने भी प्रश्न आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे सारे के सारे प्रश्न ये आपका यहीं से रहेगा। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। उससे पहले हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। तो देखते हैं आज का प्रश्न। आइए आज का पहला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि कार्बन हाइड्रोजन से संयोग कर बनाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आयनिक यौगिक, बी में है हाइड्रोकार्बन, सी में है हेलोजन और डी में आपका दिया हुआ है अम्लराज। तो देखिए कार्बन हाइड्रोजन से संयोग कर हाइड्रोकार्बन बनाते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रोकार्बन। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न है, ये भी प्रश्न आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि वायुमंडल में CO2 गैस की उपस्थिति है, यानी कि वायुमंडल में CO2 गैस कितनी मात्रा में पाए जाते हैं। तो देखिए ऐसे में तो CO2 गैस एक रंगहीन तथा गंधहीन गैस है जो पृथ्वी पर जीवन के लिए अति आवश्यक है, यानी कि CO2 गैस में ना तो रंग है ना ही गंध है और ये पृथ्वी पर जो है ना 0.03% पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 0.03%। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे तीसरा प्रश्न है, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र होता है। तो देखिए सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र क्या होता है। देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है H two S two O seven, B में दिया हुआ है H two S O four और सी में आपका दिया हुआ है H two S two O three और डी में आपका दिया हुआ है H two S two O eight. तो यहाँ पे सल्फ्यूरिक अम्ल का जो अनुसूत्र होता है ना H two S O four होता है। हमारा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा H two S O four. अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे चौथा प्रश्न, ये भी मोस्ट vvi Objective प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि कार्बोक्सिलिक एसिड समूह कौन है। तो देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड समूह जो होते हैं ना सिंगल बॉन्ड सी ओ ओ एच होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिंगल बॉन्ड सी ओ ओ एच। और ये जो होता है ना कार्बो, ए, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये एमिनो अम्ल तथा एसिटिक अम्ल आदि कार्बोक्सिलिक एसिड है, यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्ल है। अब आइए अगला प्रश्न की ओर।
देखिए यहाँ पे पांचवा प्रश्न, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि इथोलिन में कार्बन कार्बन के बीच दो आबंध मौजूद है, जिनमें यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एक सिग्मा एक पाई आबंध है, बी में दिया हुआ है दोनों सिग्मा आबंध है और सी में आपका दिया हुआ है दोनों पाई आबंध है और डी में आपका दिया हुआ है दोनों इलेक्ट्रोवेलेंट आबंध है। तो यहाँ पे हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दोनों सिग्मा आबंध है। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पे यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर है, दोनों सिग्मा आबंध है। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे छठा प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि इथेन में कितने सहसंयोजक आबंध है। तो देखिए इथेन में सात सहसंयोजक आबंध होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सात। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे सातवां प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि इथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है। इसमें देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सहसंयोजक आबंध है, बी में दिया हुआ है सात सहसंयोजक आबंध है और सी में आपका दिया हुआ है आठ सहसंयोजक आबंध है और डी में आपका दिया हुआ है नौ सहसंयोजक आबंध है। तो देखिए इथेन का आणविक सूत्र जो होते हैं सी टू एच सिक्स होते हैं और इसमें जो होते हैं ना आ, सात सहसंयोजक आबंध होते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सात सहसंयोजक आबंध। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे आठवां प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि ब्यूटेनोन यौगिक है चतुर कार्बन जिसका प्रकार्यात्मक समूह है। तो देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कार्बोक्सिलिक अम्ल, बी में है एल्डिहाइड और सी में आपका दिया हुआ है कीटोन और डी में आपका दिया हुआ है एल्कोहल। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कीटोन। अब आइए अगला प्रश्न की ओर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है तो जो इसका मतलब है। तो देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है भोजन पूरी तरह से नहीं पका है, बी में दिया हुआ है ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है और सी में आपका दिया हुआ है ईंधन आंध्र ईंधन आंध्र है और डी में आपका दिया हुआ है ईंधन पूरी तरह से जल रहा है। तो देखिए खाना बनाते समय यदि बर्तन की तली काली हो जाती है तो इसका मतलब होता है कि ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ईंधन पूरी तरह से नहीं जल रहा है। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे दस नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न मोस्ट vvi Objective प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि सरलतम हाइड्रोकार्बन है। तो देखिए सरलतम, सबसे सरलतम जो हाइड्रोकार्बन होते हैं ना सी एच फोर होते हैं, ठीक है। सी एच फोर यानी कि मीथेन जो होते हैं सबसे सरलतम हाइड्रोकार्बन होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मीथेन। और हाइड्रोकार्बन उसको कहते हैं जिसमें कार्बन तथा हाइड्रोजन मौजूद रहता है। अब आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न है, ये भी मोस्ट vvi Objective प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि C N H two N plus two किसका सामान्य सूत्र है। तो देखिए C N H two N plus two जो सामान्य सूत्र होते हैं ये एल्केन का सामान्य सूत्र होते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा एल्केन।
अब आइए अगला प्रश्न की ओर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि नीला तोता जिसको हम लोग कहते हैं तूतिया का रासायनिक सूत्र है। तो देखिए यहाँ पे नीला तोता या तूतिया का जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो क्या होता है। देखिए ऑप्शन ए में दिया हुआ है C U S O four seven H two O, B में दिया हुआ है C U S O four five H two O और सी में आपका दिया हुआ है C U S O four four H two O, D में आपका दिया हुआ है C U S O four ten H two O. तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा C U S O four five H two O, यानी कि copper sulphate. Option number B हमारे यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा C S O four five H two O. अब आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है कि नाइट्रोजन अणु में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं। तो देखिए नाइट्रोजन अणु में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं, कुल तीन सहसंयोजक बंधन होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर है तीन। अब आइए अगला प्रश्न की ओर देखते हैं। देखिए यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि संगमरमर का रासायनिक सूत्र है। तो देखिए ये प्रश्न आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत बार पूछे भी गए हैं। तो देखिए संगमरमर का जो रासायनिक सूत्र होते हैं ना वो आपका सी ए सी ओ थ्री होते हैं, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी ए सी ओ थ्री। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या है कि निम्न में कौन युग्म समायवी है। तो देखिए यहाँ पे समायवी युग्म कौन होगा, देख लेते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सी टू एच सिक्स और सी सी सिक्स एच सिक्स और बी में आपका दिया हुआ है सी फाइव एच टेन और सी सिक्स एच ट्वेल्व और सी में आपका दिया हुआ है C two H five O H और C H three O C H three और डी में आपका दिया हुआ है सी एच फोर और सी टू एच सिक्स। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा C two H five O H और C H three O C H three जो है ना ये आपका समायवी यौगिक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि एथेनॉल का क्रियाशील मूलक है। तो देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सिंगल बॉन्ड ओ एच और बी में आपका दिया हुआ है सिंगल बॉन्ड सी एच ओ और सी में आपका दिया हुआ है single bond C O O H और डी में आपका दिया हुआ है सेवन सी ओ। तो यहाँ पे देखिए एथेनॉल का जो क्रियाशील मूलक होते हैं ना वो आपका सिंगल बॉन्ड ओ एच होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिंगल बॉन्ड ओ एच। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सहसंयोजी यौगिक है। तो देखिए यहाँ पे सहसंयोजी यौगिक क्या होगा, देखिए ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सी एच फोर, बी में है एन ए सी एल और सी में है सी ए सी एल टू और डी में आपका दिया हुआ है एन ए टू ओ। तो देखिए इसका आंसर आपको पता है, तो इसका आंसर का जवाब आप जो है जल्दी से जाइए और कमेंट बॉक्स में बताना कि ये सत्रह नंबर का आंसर जो है क्या होगा, ठीक है। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है कि सिंगल बॉन्ड सी ओ ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं। तो देखिए ये जो है ना सिंगल बॉन्ड सी ओ एच अभिक्रियाशील एक मूलक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, अम्ल कहते हैं, यानी कि एसिड कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अम्ल।
अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न हमारे यहाँ पे क्या कह रहा है कि सिंगल बॉन्ड सी एच ओ क्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं। ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए सिंगल बॉन्ड सी एच ओ क्रियाशील मूलक को हम लोग कहते हैं एल्डिहाइड, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा एल्डिहाइड। अब आइए अगला प्रश्न की ओर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होते हैं। तो देखिए चीनी का जो रासायनिक सूत्र होते हैं ना सी बारह एच बाईस और ओ ग्यारह होते हैं, ठीक है। सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र है। तो देखिए सोडियम कार्बोनेट एक अकार्बनिक यौगिक है, इसका रासायनिक सूत्र Na two C O three होता है, N A two C O three. इसे हम लोग धोवन सोडा या फिर धोने का सोडा भी कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा N A two C O three. अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि कार्बोनिल समूह को सूचित किया जाता है। तो देखिए कार्बोनिल समूह को किससे सूचित करते हैं, तो देखिए कार्बोनिल समूह किसको कहते हैं कि कार्बोनिल समूह में कार्बन और ऑक्सीजन द्वि आबंध से जुड़े होते हैं, ठीक है। कार्बोनिल समूह का अर्थ होता है कि उसमें कार्बन और ऑक्सीजन द्वि आबंध से जुड़े होते हैं। तो यहाँ पे क्या कर रहा है कि कार्बोनिल समूह को सूचित किससे किया जाता है, सिंगल बॉन्ड सी ओ द्वारा सूचित किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड सी ओ द्वारा। अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है कि इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र होता है। ये भी मोस्ट vvi Objective प्रश्न है। देखिए यहाँ पे इथाइल अल्कोहल है ना, इसका जो अनुसूत्र होता है ना या रासायनिक सूत्र होता है C two H five O H होता है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा C two O, C two H five O H. अब आइए अगला प्रश्न की ओर। देखिए यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न यहाँ पे क्या कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। तो देखिए एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन जो होते हैं ना बेंजीन को कहा जाता है और इसका जो अनुसूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स होता है, ठीक है। सी सिक्स एच सिक्स मतलब बेंजीन। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी सिक्स एच सिक्स। अब आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न, ये भी प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन के तीन आबंध होते हैं। तो देखिए ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सी एच फोर, बी में है सी टू एच सिक्स और सी में आपका दिया हुआ है सी थ्री एच फोर और डी में आपका दिया हुआ है सी थ्री एच एट। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सी थ्री एच फोर। ये जो हाइड्रोकार्बन है इसके तीन आबंध होते हैं, यानी कि तीन बॉन्डिंग होते हैं, यानी कि इसे हम लोग कहते हैं सी थ्री एच फोर को एलिन के नाम से भी जाना जाता है, एलिन के नाम से जाना जाता है सी थ्री एच फोर को। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।